Hello friends, welcome to EDU TERIA. मैं प्रवीण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में जो है हमारा रामसर स्थल से संबंधित करेंट टॉपिक का ये वीडियो। आज हम लोग बात करेंगे कि चार नए रामसर स्थल जो भारत में चिन्हित किए गए हैं उसके बारे में, क्या होता है ये और संपूर्ण जानकारी और कुल कितने रामसर स्थल जो है वो भारत में स्थित हैं उन सभी की लिस्ट, तो यानी संपूर्ण विश्लेषण हम लोग बात करने वाले हैं आज। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को और आइए इसको देखते हैं टॉपिक को। सबसे पहले हम लोग ये जान लें कि ये चर्चा में क्यों है। तो चर्चा में इसलिए है क्योंकि हरियाणा के दो और गुजरात के दो नए स्थलों को जोड़कर कुल चार स्थलों को रामसर सूची में शामिल किया गया है। भारत में इससे पूर्व बयालीस यानी 42 रामसर स्थल थे और चार नए शामिल करने के बाद देश में कुल रामसर स्थलों की संख्या बढ़ करके 46 हो गई है। तो इस 46 रामसर स्थलों की सूची भी हम लोग देखेंगे और सबसे पहले ये जानते हैं ये होते क्या है रामसर स्थल। आइए सबसे पहले इसको समझते हैं। ये रामसर स्थल जो होते हैं उसको वेटलैंड क्षेत्र या आर्द्र भूमि क्षेत्र कहा जाता है। तो क्या होते हैं ये आर्द्र भूमि? आर्द्र भूमि का संबंध जो है वो नमी या दलदली वाले क्षेत्रों से होता है। तो कोई नम या दलदली वाला क्षेत्र जो होता है वो मुख्य रूप से आर्द्र भूमि कहलाता है। आर्द्र भूमि की मिट्टी झील, नदी और जो बड़े तालाब होते हैं उनके किनारे होता है जिसमें पर्याप्त मात्रा में नमी पाई जाती है। यानी वैसा क्षेत्र जहां वर्ष भर कुछ न कुछ पानी लगा रहता है, कुछ दलदली क्षेत्र बना रहता है, वैसे क्षेत्रों को ही वेटलैंड या आर्द्रभूमि क्षेत्र कहा जाता है। वास्तव में वेटलैंड या आर्द्रभूमि एक विशेष प्रकार का पारिस्थितिकी तंत्र यानी एक अलग तरह का इकोसिस्टम जनरेट करता है जो जैव विविधता की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। यानी यहाँ पर एक अलग तरह का बायोडाइवर्सिटी और जैव विविधता जो है वो देखने को मिलता है। मुख्य रूप से जलीय एवं स्थलीय दोनों प्रकार की ये जैव विविधता का मिलन स्थल होता है। यानी एक तरफ यहाँ स्थल से जुड़े हुए जीव जंतु अलग अलग प्राणियों में पाए जाते हैं, वहीं जलीय क्षेत्रों के जो जीव जंतु होते हैं उनकी भी संख्या यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होती है। तो यानी ये जलीय और स्थलीय दोनों स्तर से जो है ये जैव विविधता का मिलन स्थल या केंद्र माना जाता है। वन्य जीवों व वनस्पतियों की प्रचुरता के कारण ये आर्द्र भूमि जो है एक समृद्ध पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में जाना जाता है। तो आर्द्र भूमि मूल रूप से एक विशेष इकोसिस्टम क्रिएट करता है जिसके कारण इसका महत्व बढ़ जाता है। अब बात करते हैं कि आर्द्र भूमि को इतना इम्पोर्टेंस क्यों दिया जाता है। वास्तव में आर्द्र भूमियाँ जो है वो पृथ्वी की सतह के एक छोटे प्रतिशत को कवर करती है, फिर भी यह आवश्यक प्रणालियाँ हैं। वे परिदृश्य की धमनियाँ एवं नसें हैं, वे प्रकृति में समृद्ध हैं और मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। यानी इन आर्द्र भूमि की मात्रा अगर पूरे पृथ्वी पर देखी जाए तो बहुत ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन फिर भी ये पृथ्वी की एक प्रकार से एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में कार्य करता है।
वे जल स्रोत और शोधक के रूप में कार्य करते हैं, वे हमारे तटों की रक्षा करते हैं, वे ग्रह के सबसे बड़े प्राकृतिक कार्बन भंडार हैं, वे कृषि और मत्स्य पालन के लिए महत्वपूर्ण हैं। आर्द्र भूमि को किडनी ऑफ the landscape या परिदृश्य के गुर्दे के रूप में भी जाना जाता है। तो ये वास्तव में ये हमारे इकोसिस्टम का एक महत्वपूर्ण पार्ट हो जाता है, जिसके कारण जो है ये अपनी महत्व जो है अधिक रखता है। अब बात करें ये आर्द्र क्षेत्र कहाँ होंगे, तो मुख्य रूप से जो जलीय क्षेत्र होंगे उस जलीय क्षेत्र के आसपास के किनारे वाले हिस्से, ये कंबाइंड रूप से जब मिलाएँगे तो यही कंबाइंड रूप से बनता है एक आर्द्र क्षेत्र। यह झील के किनारे, तालाबों के किनारे और समुद्री तटों के किनारे, इन सभी क्षेत्रों के आसपास पाए जा सकते हैं। आते हैं अगले पॉइंट की ओर, रामसर कन्वेंशन या रामसर संधि जिसे हम लोग कहते हैं वो क्या है। तो रामसर जो है ये वेटलैंड कन्वेंशन एक अंतर सरकारी संधि है जो वेटलैंड्स और उनके संसाधनों के संरक्षण और बुद्धिमत्तापूर्वक उपयोग के लिए राष्ट्रीय कार्य और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का ढांचा उपलब्ध कराती है। मुख्य रूप से ये बैठक जो है 2 फरवरी 1971 को विश्व के विभिन्न देशों के बीच ईरान के रामसर में हुई और रामसर में पहली बार वेटलैंड को लेकर के चर्चा की गई, जिसके कारण इस पूरे जो स्थल है उसको इसी शहर के नाम पे रामसर साइट्स के नाम से जाना जाता है। दुनिया के वेटलैंड के संरक्षण हेतु एक संधि पर हस्ताक्षर किए गए और ये 2 फरवरी जिस दिन ये बैठक आयोजित की गई थी इसी दिन को वेटलैंड डे के रूप में मनाया जाना शुरू कर दिया गया। इसके अलावा ये जो कन्वेंशन हुआ था 1971 में, इसे 1975 से प्रभावी बनाया गया था। तो रामसर साइट्स जो है वो क्यों जाने जाते हैं, क्योंकि रामसर में ही ये संधि जो है या एक तरह का जो है निर्णय लिया गया था वेटलैंड क्षेत्रों को बचाने, उसका संशोधन करने एवं उसका बुद्धिमत्तापूर्वक उपयोग करने, इसी के लिए जो है ये मुख्य रूप से ज़्यादा प्रचलित होता है। अगले पॉइंट में आते हैं कि रामसर कन्वेंशन में क्या तय किया गया था। तो इस कन्वेंशन में यह तय किया गया था कि पर्यावरण संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय विचार विमर्श और सहयोग के ढांचे की जरूरत है ताकि रामसर साइट्स को बचाया जा सके। ये देख रहे हैं इसी प्रकार का साइट्स जो है वो रामसर साइट्स के रूप में चिन्हित किया जाता है। और विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में जो है वो 2 फरवरी को जो है ये मनाया जाता है। बात करें 2021 में इसका थीम क्या था, तो वेटलैंड्स एंड वाटर इसका थीम रखा गया था। अगले पॉइंट की ओर आते हैं कि हाल ही में जो चार नए आर्द्र भूमि क्षेत्र चिन्हित किए गए हैं भारत में वो कौन से हैं। तो सबसे पहले ये याद कर लें कि हरियाणा और गुजरात दो राज्यों से चिन्हित किए गए हैं। हरियाणा से दो भिंडावास वन्यजीव अभयारण्य तथा सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान चिन्हित किया गया है, जबकि गुजरात से थोल झील वन्यजीव अभयारण्य तथा वाधवाना वेटलैंड क्षेत्र को चिन्हित किया गया है। तो गुजरात राज्य से एवं हरियाणा राज्य दो राज्यों से जो है ये चार नए स्थल शामिल किए गए हैं। इसके अलावा 2020 में अगर बात करें तो 2020 में पाँच नए क्षेत्रों को शामिल किया गया था और 2021 में चार नए क्षेत्र यानी कुल दो वर्षों में नौ नए क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है। आते हैं सबसे पहले देखते हैं ये चार नए क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य। ये झज्जर जो है वो हरियाणा में स्थित है। ये लगभग 1000 एकड़ से अधिक क्षेत्र में फैला हुआ है। ये वेटलैंड क्षेत्र इसलिए सबसे ज़्यादा प्राथमिकता रखते हैं क्योंकि इसकी कुछ महत्व विशेषताएँ होती हैं, जैसे ये प्रवासी पक्षियों के लिए उपयोगी होते हैं, कुछ लुप्त प्राय पक्षी और जीवों के लिए ये शरण स्थल बनते हैं, जिसके कारण इसका महत्व बढ़ जाता है। भिंडावास जो है वो इसलिए ज़्यादा चर्चा में है क्योंकि हरियाणा की ये सबसे बड़ी ऐसी आर्द्रभूमि है जो मानव निर्मित है। तो यहाँ पर एक प्रश्न आ सकता है कि हाल ही में जो वेटलैंड चुना गया उसमें से मानव निर्मित कौन सा है, क्योंकि ज़्यादातर प्राकृतिक झीलें जो है इसमें शामिल होती हैं। यह मीठे पानी वाली आर्द्रभूमि क्षेत्र है, यह भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। 250 से अधिक पक्षी प्रजातियाँ पूरे वर्ष इस अभ्यारण्य का उपयोग अपने विश्राम एवं प्रजनन स्थल के रूप में करते हैं। और यह साइट मिस्र के लुप्त प्राप्त जो पक्षी है एक गिद्ध, स्टेपी ईगल, पलास की मछली आदि का जो है ये शरण स्थल के रूप में जाना जाता है। तो विंडवास जो है वो मूल रूप से अगर सबसे ज़्यादा चर्चित है तो मानव निर्मित क्षेत्र होने के कारण। अगले पॉइंट की ओर आते हैं। अगला है हमारा सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान जो कि गुरुग्राम हरियाणा क्षेत्र में स्थित है। ये लगभग तीन सौ तिरपन एकड़ क्षेत्र में स्थित है। इसे भी हाल ही में वेटलैंड क्षेत्र के सूची में, रामसर सूची में शामिल कर लिया गया है। हरियाणा का सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान ग्रीष्म ऋतु में मिलने वाले पक्षियों, शीतकालीन प्रवासी और स्थानीय प्रवासी जल पक्षियों की 220 से अधिक प्रजातियों को उनको अपने जीवन चक्र के लिए जो है महत्वपूर्ण आश्रय देता है। यानी मूल रूप से जो ये रामसर साइट्स होते हैं वो किसी क्षेत्र से जब पक्षी जा रहे होते हैं दूसरे क्षेत्र में तो इस दौरान यहाँ पर जो है वो आवासन करते हैं। इसके अलावा किसी क्षेत्र विशेष में जब बहुत ठंड बढ़ जाती है तो वहाँ से आकर के वो इस क्षेत्र में निवास करते हैं और दो तीन महीने अपने प्रजनन का कार्य करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। तो इस तरीके से रामसर साइट्स जो है इन प्रवासी पक्षियों की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब आते हैं अगले पॉइंट की ओर, वो है थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि अहमदाबाद गुजरात क्षेत्र में है और यह 1727 एकड़ क्षेत्र में विस्तृत है। गुजरात की थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य पक्षियों के मध्य एशियाई उड़ान मार्ग फ्लाईवे पर स्थित है। यह 320 से अधिक पक्षी प्रजातियाँ यहाँ पाई जाती है। यह आर्द्र भूमि 30 से अधिक संकटग्रस्त जल पक्षी प्रजातियों के लिए शरण स्थल के रूप में चर्चित है, जिसके कारण इसे हाल ही में जो है रामसर साइट्स के अंतर्गत चुन लिया गया है। इन पक्षियों में अगर बात करें तो सफ़ेद पंख वाले गिद्ध, मिलनसार टिटहरी एवं संकटग्रस्त सारस बगुले जो है मुख्य रूप से इसमें शामिल है।
अगले पॉइंट की ओर आते हैं। अगला पॉइंट है हमारा बाधवाना वेटलैंड क्षेत्र, जो कि वडोदरा गुजरात क्षेत्र में स्थित है। तो गुजरात में वधावन जो आर्द्र भूमि वेटलैंड है वो अपने पक्षी जीवन के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह प्रवासी जल पक्षियों को सर्दियों में रहने के लिए उचित स्थान प्रदान करता है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो चारों ही जो क्षेत्र चिन्हित किए गए हैं, चारों की लगभग एक ही प्रकार की विशेषता जो है देखने को मिलेगी। इसमें पक्षी भी लगभग लगभग एक समान ही होंगे, कुछ ही पक्षी भिन्न होंगे, जिसमें आपको थोड़े से पॉइंट्स को ध्यान दे देना है। बाकी सारे चीज़ें जो है आपको कहाँ चुना गया है, किस राज्य से संबंधित है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अब आते हैं अगले पॉइंट की ओर कि भारत में आर्द्र भूमि क्षेत्र की स्थिति क्या है। तो देश के कुल क्षेत्र में लगभग पंद्रह दशमलव तीन मिलियन हेक्टेयर आर्द्र भूमि क्षेत्र है, जो देश की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का मात्र चार दशमलव सात प्रतिशत क्षेत्र है। आर्द्र भूमि संरक्षण के हेतु उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर में सम्मेलन हुआ। इसके समझौते को जो है 1975 में यानी 1975 में प्रभावी किया गया। भारत ने इसमें उन्नीस सौ बिरासी में शामिल हुआ और उन्नीस सौ उन्नीस बीस में भारत के कुल 16 आर्द्र भूमियों को रामसर स्थल में शामिल किया गया और चार जो है इस वर्ष शामिल कर लिए गए हैं। तो इस प्रकार से भारत के रामसर स्थल जो है वो धीरे-धीरे बढ़ते जा रहे हैं। अगले पॉइंट की ओर आते हैं। अगला है रामसर स्थल से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। तो अगर रामसर साइट्स पर अगर आप जाएंगे ऑनलाइन तो देखेंगे कि विश्व में उन्होंने बताया है कि कुल दो हज़ार चार सौ उनतीस रामसर स्थल है, जिसमें सबसे अधिक जो है वो यूनाइटेड किंगडम में है, जो 175 रामसर स्थलों की सूची जो है वो इंग्लैंड में है। रामसर सूची में शामिल होने वाला प्रथम ऑस्ट्रेलिया का कोबर्ग जो है वो प्रायद्वीप था, जो कि 1974 में इसे शामिल किया गया था। तो यानी 1974 से ये श्रृंखला शुरू की गई, जो वर्तमान में भी जारी है। भारत की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यासी में चिल्का झील को रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की पहली भारतीय आर्द्र भूमि क्षेत्र के रूप में चिन्हित किया गया था, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो ये वीवीआई के रूप में हो सकता है। बात करें भारत में ही तो भारत का सबसे बड़ा आर्द्र भूमि क्षेत्र जो है वो सुंदरबन डेल्टा क्षेत्र है, जो कि आप जानते होंगे कि ये पश्चिम बंगाल क्षेत्र में स्थित है। यह सुंदरबन वेटलैंड क्षेत्र जो है ये पश्चिम बंगाल से संबंधित है। भारत का सबसे छोटा आर्द्र भूमि स्थल जो है वो रेणुका वेटलैंड क्षेत्र है, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। आते हैं अगले कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की ओर। तो अगला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि आर्द्र भूमि संरक्षण पहल, आर्द्र भूमि को संरक्षित करने के लिए क्या-क्या पहल की गई है अभी तक। विश्व स्तर पर सबसे इंपॉर्टेंट है रामसर कन्वेंशन जो 1971 में हुआ था। इसके अलावा मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाना जो कि 2 फरवरी को मनाया जाता है। इसके अलावा सिटीज़ फॉर फॉरेस्ट वैश्विक अभियान इन वनों से जुड़ने के लिए दुनिया भर के शहरों में एक साथ मिलकर काम करता है ताकि आर्द्र भूमि के संरक्षण पर जोर दिया जा सके। भारत में भी इसके संरक्षण के लिए कई पहल किए गए हैं, जैसे जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय योजना बनाया गया।
आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन हेतु अधिनियम 2010 लाया गया। आर्द्र भूमि संरक्षण प्रबंधन नियम जो है ये 2017 में लाया गया। इसरो ने वर्ष 2006 में अ, 2006 से 2011 तक रिमोट सेंसिंग उपग्रहों का उपयोग करके राष्ट्रीय आर्द्र भूमि इन्वेंट्री और आकलन का कार्य किया तथा भारत में लगभग 2 लाख आर्द्र भूमियों का मानचित्रण किया। तो इस प्रकार से भारत में भी आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए कई पहल किए गए हैं। अब बात करते हैं कि भारत में रामसर स्थल कौन-कौन से हैं। तो पूरे रामसर स्थल आपको याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक नज़र आप जरूर इसे देख लेंगे ताकि इससे जुड़े कभी प्रश्न पूछे जाए तो आपको याद रहे। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि सबसे पहली बार 1981 में जो है चिल्का झील जो कि उड़ीसा में है, इसे जो है सबसे पहले रामसर स्थल के रूप में चुना गया। वही 1981 में ही दूसरा जो है वो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में स्थित है, इसे चुना गया। कई बार यहाँ से मिलान करने के लिए राज्य से संबंधित प्रश्न भी दे दिए जाते हैं, इसलिए इस टेबल को एक बार अच्छे से पढ़ लें। इसका पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया जा रहा है तथा हमारे Telegram channel EDUTERIA test series पर दिया जा रहा है ताकि आप इसे अच्छे से देख लें। इसके अलावा रामसर स्थल में अगर हम लोग बात करें तो 2020 में अगर बात करते हैं, 2019 में बहुत सारे स्थलों को चिन्हित किया गया। इसके अलावा 2020 में जो है पाँच नए स्थल चिन्हित किए गए थे, जिसमें काबड़ झील या काबड़ ताल बिहार का है, ये बिहार के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। इसके अलावा इन पांचों के अतिरिक्त जो है वो 2021 में नए चार स्थल जो चिन्हित किए गए हैं, जिसे हम लोगों ने अभी डिटेल में पढ़ा, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, दो हरियाणा एवं दो गुजरात राज्य से संबंधित है। इसके अलावा 2020 में त्सो कर आर्द्र भूमि जो चिन्हित किया गया था, जो कि लद्दाख में है, ये भी काफ़ी चर्चित रहा था और यहाँ से कई एग्जाम में प्रश्न आए थे। तो ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ये आपको यूपीएससी, बीपीएससी, सिविल सर्विसेज एवं जितने भी प्रकार के पीसीएस और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, सभी जगह पूछे जाते हैं। तो होपफुली आपको रामसर साइट्स और रामसर के बारे में डिटेल्स जानकारी मिल गई होगी और इसका उपयोग आप अपने पढ़ाई के दौरान बेहतर ढंग से कर सकेंगे। तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।